Welcome back. हमारे पास ऐसे पुराने सिस्टम होते हैं, laptop होते हैं और कभी-कभी यार ये करप्ट हो जाते हैं। अदरवाइज इनके अंदर जो हम एसडी कार्ड इंसर्ट कर रहे हैं वो यार गलती से करप्ट हो जाती है और फिर हमारे जो इंपॉर्टेंट videos होती है, इंपॉर्टेंट फाइल्स होती है, सब कुछ करप्ट या अदरवाइज गलती से भी डिलीट हो जाती है। तो रिकवर करने में यार पूरी जान निकल जाती है। बट आज की वीडियो में ऐसा एक सिंपल इंटरफेस वाला मैं सॉफ्टवेयर बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप फ्री में इंस्टॉल करके फ्री में फाइल्स को रिकवर कर सकते हैं। तो वीडियो को थोड़ा सा सीरियसली लेना, इजीली है, बहुत ज्यादा इजीली है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप इजीली Wondershare का Recoverit डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस भी बहुत ज्यादा ईजी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके सिंपली लिंक ओपन कर लेना। और इनका Wondershare Recoverit का वर्जन 12 भी आया है और इसके अंदर बहुत सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स भी देखने मिलते हैं, आगे मैं बताऊंगा। तो सॉफ्टवेयर को सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसके कुछ फाइल्स है ये डाउनलोड कर लेगा और जैसे ही कंप्लीट इंस्टॉल होता है तो उसके बाद ये सिंपल सा इंटरफेस आपको देखने मिल जाता है। जो भी आपका एसडी कार्ड, जो भी आपका कार्ड करप्ट हुआ है उसको सिंपली यार आपको अपने laptop से प्लग इन मतलब इंसर्ट कर लेना है। उसके बाद सॉफ्टवेयर के अंदर आपकी जो ये जो एक्सटर्नल ड्राइव है ये शो हो जाएगी। जो भी आपका एक्सटर्नल डिवाइस था उसको सिलेक्ट करके स्कैन करना स्टार्ट कर देना है। उसके बाद सॉफ्टवेयर के नीचे के साइड में स्कैन होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे ना एक ऑप्शन भी देखने मिलता है फाइल लोकेशन और उसके साइड में फाइल टाइप। फाइल टाइप के अंदर आपके जो कार्ड था उसमें जो जो भी डिलीट हुआ था और जो जो भी रिकवर हो रहा है यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे आपको फोटोज, Videos, डॉक्यूमेंट और अदर ऐसे सेक्शन मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि मेरे फोटोज कुछ डिलीट हुए थे वो मुझे रिकवर करना था तो यहाँ पे मैं DCIM के अंदर आया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फोटोज मुझे देखने मिल रहे हैं और साइड में आप प्रीव्यू भी करके देख सकते हो, मतलब जो फाइल आपको रिकवर करनी थी वो है कि नहीं, प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जिस फाइल को रिकवर करना है सिलेक्ट करना है, नीचे रिकवर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं सिस्टम के अंदर एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ और इसके अंदर ये सब फाइल मैंने जो रिकवर की है यहाँ पे स्टोर हो जाएगी। उसके बाद स्टोर होने के बाद, रिकवर होने के बाद सिंपली मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद जो फाइल मैंने रिकवर की थी यहाँ पे यार फुल फ्लेज रिकवर हो चुकी है। तो ऐसे गाइस आप सिंपली यार जो भी फाइल आपकी डिलीट हुई है, वीडियो हो चाहे फोटोज हो, इजीली रिकवर कर सकते हैं। अब यार आप 100 एमबी तक तो फ्री में रिकवर कर सकते हैं, उसके साथ I think कि 500 एमबी तक आपको फ्री में रिकवर करने का ऑप्शन देखने मिलता है। बट इससे लार्ज आपकी फाइल्स है तो यहाँ पे यार आपको प्लान परचेस करने पड़ेंगे। जैसे कि यहाँ पे कुछ प्लान्स देखने मिलते हैं, यहाँ पे हो गया इसेंशियल, स्टैंडर्ड और प्रीमियम, और इनमें आपको अनलिमिटेड यहाँ पे रिकवर करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, मतलब आप अनलिमिटेड डेटा यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। उसके साथ आप करप्ट वीडियो भी रिकवर कर सकते हैं, बट इसके लिए आपको ये जो प्रीमियम प्लान है ये परचेस करना पड़ेगा। तो ऐसे कुछ यहाँ पे आपको प्लान्स भी देखने को मिल जाते हैं, बट आपकी छोटी मोटी फाइल्स है ये तो यार आप इजीली फ्री में भी रिकवर कर सकते हैं। अब गाइस बात करें वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की, जो Recoverit का वर्जन 12 आया है उसमें क्या क्या चेंजेस देखने मिलते हैं, मतलब नया क्या क्या देखने मिलता है। तो सबसे पहले टाइम मशीन डेटा रिकवरी कर सकते हैं और ये मैकबुक के लिए इंपॉर्टेंट है, जो मैक यूजर होते हैं तो वो भी यार डेटा रिकवरी इजीली कर सकते हैं। उसके साथ वीडियो सिनेरियो एक्सपांशन किया है, जैसे कि सर्विलेंस कैमरा हो गया या कार कैमरा हो गया, उनके भी फुटेज आप यार इजीली यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। उसके साथ इन्होंने जो रिकवरी है ना उसमें भी ऑप्टिमाइजेशन की है, जैसे कि रॉ स्कैनिंग में इंपॉर्टेंट यहाँ पे कुछ फाइल्स होगी, जैसे कि वैसे फाइल्स को यहाँ पे ये रिकवर कर सकते हैं। और उसके साथ Optimize large capacity disk scanning भी की है, मतलब डिस्क को यार फुल्ली यहाँ पे ये स्कैन करेगा और मैक्स आपका डेटा यहाँ पे रिकवर हो सकता है। उसके साथ इन्होंने जो रिकवरी की क्वालिटी है ना इसको भी ऑप्टिमाइज किया है, जैसे कि एम पी फोर, एम ओ वी या एम एक्स एफ की जो फाइल्स होती है ना वो जैसे कि वैसे ये रिकवर कर सकते हैं। उतना ही नहीं फोर के, एट के ये भी फाइल इनसे रिकवर हो जाती है। और उसके साथ कुछ की फीचर्स भी आपको देखने मिल जाते हैं, जैसे कि प्रीव्यू इन रियल टाइम। जैसे कि मैंने दिखाया था कि आप जो फाइल रिकवर कर रहे हो वो प्रीव्यू करके भी देख सकते हो कि वो फाइल है कि नहीं। उसके साथ all in one data recovery, जिसमें यार ये 2000 प्लस स्टोरेज डिवाइस को सपोर्ट करता है और 1000 प्लस फाइल फॉर्मेट्स भी इसके अंदर आपको सपोर्टेड देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ नास डेटा रिकवरी भी ये इजीली कर सकता है और लिनक्स में भी यार डेटा रिकवरी इजीली इससे हो जाती है। अब आपको लगेगा कि ये वीडियो कोलैबोरेशन में बना है इसलिए ये ज्यादा ही बोल रहा है, बट मैं सच में कहूँ तो मेरे कुछ थंबनेल डिलीट हुए थे अपने कैमरे से, तो मैंने इससे यार इजीली यहाँ पे रिकवर किए थे और मेरे हिसाब से ये सॉफ्टवेयर हाँ आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। तो थोड़ा सा सीरियसली लेना, कम से कम इतना तो आप कर सकते हो कि हंड्रेड एम बी तक तो यार फ्री इजीली यहाँ पे रिकवर डेटा हो जाता है। आपका नहीं आपके फ्रेंड का हो या घर में किसी का भी डेटा यार कभी भी मिस्टेकली डिलीट भी होता है तो यार आप इजीली रिकवर इट की मदद से रिकवर कर सकते हैं। आप फैमिली मेंबर्स तक या दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, क्या पता यार कभी किसका डेटा डिलीट हो जाए और ये सॉफ्टवेयर उनकी मदद कर दे और फ्री में भी डेटा को रिकवर कर सकता है। तो डाउनलोड करके ट्राई करने में क्या ही जाता है अपना। तो लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। बाकी वीडियो के रिगार्डिंग या, या अपने चैनल के रिगार्डिंग आपके कोई भी फीडबैक हो नीचे जरूर कमेंट कर सकते हो और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।